JavaScript के अंदर एरे को हैंडल करने के लिए हम लोग फंक्शंस या फिर मेथड को पढ़ रहे थे और उसको इंप्लीमेंट करते हुए हमने ऑलरेडी काफी सारे फंक्शंस यहाँ पे कवर अप कर लिए। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं isArray function या फिर मेथड के बारे में, कैसे हम उसको JavaScript के अंदर इंप्लीमेंट करते हैं और क्या उसका यूज है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपने अब तक प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके लाइव चैट एप्लीकेशन के ऊपर काम नहीं किया है, जैसे व्हाट्सएप है, तो वो भी एक बार जाके जरूर देखें और गूगल वाली सीरीज भी ऑलरेडी यहाँ पे मैं बना चुका हूं। सो, मैं आ गया अपने फोल्डर के अंदर और यहाँ पे मैंने एक फाइल क्रिएट कर रखा है isArray नेम से और इसको मैंने रन भी किया हुआ है यहाँ पे at the same time. So मैं एक काम करता हूं, इसको मैंने रखा लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे आपके सामने रख रहा हूं मैं अपने सोर्स कोड को। अब isArray क्या करता है, वो बेसिकली आपको बताता है कि आपका जो वेरिएबल है वो एरे है या नहीं है। अब इसका जरूरत क्यों पड़ा और क्या डिटेल्स हैं वो तो खैर हम आगे देखेंगे ही, लेकिन अगर मैं आपको स्क्रीन के ऊपर चेक कराऊं तो यहां पे आप नोटिस कर रहे हो वेर ए, वेरिएबल ए, जिसके अंदर हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं और वो तीन एलिमेंट्स क्या हैं, तीनों के तीनों जो हैं वो स्ट्रिंग डेटा टाइप के हैं और उसके अंदर कुछ ना कुछ नाम स्टोर है, सूरज, अमित, रोहित, ठीक है। वेरिएबल बी जो है उस वो है हमारा इंटीजर टाइप का, यानी कि नंबर टाइप का, और उसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, टेन। सी जो है वो स्ट्रिंग टाइप का है, लेकिन अगर आप ए को चेक करो तो आप देख करके ये पता लगा सकते हो इजीली कि ये एक एरे है। क्यों? क्योंकि आपने मेरे पिछले लेक्चर्स को फॉलो अप किया हुआ है और ये एक नंबर या फिर इंटीजर है और ये एक स्ट्रिंग है, राइट। लेकिन कंप्यूटर कैसे आइडेंटिफाई करेगा, ब्राउजर या फिर JavaScript ये कैसे आइडेंटिफाई करे और इसके अकॉर्डिंग क्या हम कोई कंडीशंस बना सकते हैं, क्या JavaScript में ऐसा कुछ अवेलेबल है हमारे पास, तो वही हम करने वाले हैं, ठीक है। अब JavaScript हमें यह बताएगा इनमें से कौन सा एरे है और कौन सा एरे नहीं है और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको एक कंडीशन बना के दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, इसको मैंने इरेज कर दिया और इसको रख के मैं सेव करता हूं और मैं इसको सिंपली प्रिंट कर रहा हूं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और मैंने कहा ए को प्रिंट करे। तो सबसे पहले मैं आपको चेक करा दूं स्क्रीन के ऊपर आपके पास, हमारे पास जो भी आउटपुट आना चाहिए वो प्रॉपर आ चुका है, ठीक है। उसने ये तीनों चीजें प्रिंट कर दी। अब मैं नीचे आया और यहां आने के बाद मैंने उसको बोला variable b equals to array. ध्यान दे जो मैं कैपिटल लिख रहा हूं आप कैपिटल लिखे, जो मैं स्मॉल में कर रहा हूं वो आप स्मॉल करें। तो यहां पे मैंने लिखा variable b equals to array dot is array. क्या ये एरे है? कौन सा? हमने एरे को किसके अंदर स्टोर किया है? ए के अंदर, तो मेरा वेरिएबल का नाम हो जाएगा ए, ठीक है। और इसके बाद मैं सेव कर देता हूं। सेव करने के बाद आपको सिंपली जो आंसर होगा या तो वो एरे होगा या फिर नहीं होगा, है ना। और जो भी आंसर है वो आपका स्टोर हो चुका है बी के अंदर। अब हमें क्या करना है, हमें सिंपली बी को प्रिंट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा डॉक्यूमेंट डॉट राइट और मैं यहाँ पे बी को प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है। ऑल राइट, सो आप चेक कर पा रहे हैं मैंने क्या किया यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट ए, तो इसके हेल्प से हमारे पास इतना कुछ प्रिंट हो गया, ठीक है। और उसके बाद मैंने चेक किया क्या जो हमारे पास इंप्लीमेंट हमने किया है। देखिए यहाँ पे मैंने पहले ए रखा हुआ था, तो इसको अगर आप सेव करके चेक करोगे तो आपको फॉल्स रिटर्न करने वाला है ये, ठीक है। अगर आप ए रखोगे तो सारा कुछ वापस प्रिंट कर देगा। सो आपको ए नहीं रखना है, आपको सिंपली यहाँ पे बी रखना है। सो अगर मैं सेव करके चेक कर रहा हूं, कहता ट्रू। एक काम करते हैं, इन दोनों के बीच में हम लोग एक ब्रेक टैग लगा देते हैं। सो आप देख रहे हो कहता कि हाँ जो बी है ना, जब हमने उसको प्रिंट किया तो उसने ट्रू रिटर्न किया, मतलब इसके अंदर क्या स्टोर है, इसके अंदर ट्रू स्टोर है कि ये जो है ये एक एरे है, ठीक है। तो ये तो प्रूफ हो गया कि ये एक एरे है। अब मैं एक काम करता हूं, मैंने इसको कमेंट आउट कर दिया, ठीक है। अब ये रन नहीं करेगा। सो अब हम दूसरा एक काम करते हैं, मैंने यहां पे बनाया वेरिएबल ए इक्वल्स टू और इसके अंदर मैंने रखा टेन, सेमीकोलन लगाया और यहां पे आके मैंने सेव किया तो टेन आपके सामने प्रिंट हो गया और वही टेन यहाँ पे आ गया और वो नॉर्मल वेरिएबल की तरह यहाँ पे आया और उसने रिटर्न कर दिया इस एरे के अंदर हमारे पास फॉल्स, कि ये एक एरे नहीं है। सेम अगर मैं इसको स्ट्रिंग कर दूं, रिफ्रेश करूं, तो ये कहेगा फॉल्स कि ना भाई ये भी एक एरे नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ना हम लोग चेक करते हैं। अब मैं आपको इसके अकॉर्डिंग कंडीशंस बना के दिखाता हूं, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ज्यादा कुछ नहीं है, आपको सिंपली यहाँ पे जो भी आपने लिखा हुआ है वो एज इट इज रहने दे और उसके बाद आप नीचे आ जाएं। एक बार सेव करके आपको चेक करा दूं। फिलहाल हमारे पास ये आउटपुट है। यहां पे आके मैंने कहा इफ अगर, और यहां पे मैंने अंदर उसको बोला एरे डॉट इज एरे, कौन सा, वही जो हमने पहले किया ए। अब इसके अकॉर्डिंग आपको ये क्लियर हो चुका होगा कि मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है। आप चाहें तो इसको प्रिंट कर सकते हैं अगर आपकी मर्जी है तो, कि आप पहले दिखाना चाहते हैं या फिर नहीं। खैर मैं इसको फिलहाल रहने देता हूं। अब देखो बी में हमारा सा, हमारा सारा कुछ आ चुका है, तो मैं एक काम करता हूं इसको हटा भी दूं अगर मैं, और यहां पे अगर हम लोग नॉर्मल ए को प्रिंट करें तो आई डोंट थिंक हमारे पास कोई दिक्कत आएगा इसमें। सो इसको हम लोग इसको इरेज करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आपके पास स्क्रीन के सामने सेम आउटपुट है और कोड में जितना छोटा हो सके उतना ही करना चाहूंगा। सो यहां पे मैंने चेक किया एरे डॉट इज एरे, क्या ए जो है वो एरे है, तो ये या तो ट्रू रिटर्न करेगा या फॉल्स रिटर्न करेगा। तो यहां पे मैंने क्या कहा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और यहाँ पे मैंने कहा सिंपली कि अगर जो है तो क्या प्रिंट करे, दिस इज एन एरे, ठीक है। तो मैंने कहा कि ये प्रिंट कर दे और इसको मैं एज इट इज यहां से कर लेता हूं कॉपी, और इफ के बाद हमें लगाना है एल्स, और एल्स में आकर के मैंने उसको कर दिया पेस्ट, ठीक है। This is not an array. पहले केस में अगर एरे है तो एरे प्रिंट कर दे, दूसरे केस में अगर नहीं है तो नहीं प्रिंट कर दे। अब सिंपली ज्यादा कुछ तो नहीं करना है हमें, यहां पे हम लोग एक काम करते हैं, एक बी आर अप्लाई कर देते हैं। तो आप चाहें तो कंकैटिनेट करके कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैंने थोड़े बहुत हिस्ट्री वगैरह के साथ कुछ प्रॉब्लम क्रिएट किया है, डेट्स वाई मेरा जो कंकैटिनेट है ना वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, ठीक है। सो आप नॉर्मल तरीके से करें, कोई दिक्कत नहीं है। सो मैं आपको यहाँ पे चेक कराता हूँ हमारे पास इसका आउटपुट क्या आया। तो ये कहता कि हाँ ये एरे है, देखा इसने एरे को प्रिंट कर दिया। अगर नॉर्मल ये स्ट्रिंग होता तो ये देखो, इसको यूज करके हम कंडीशंस आने वाले टाइम पे तो बनाएंगे ही, लेकिन आप इसको यूज कर सकते हो कि अगर पर्टिकुलर एरे है तो ही ये काम करे, अगर नहीं है तो ना काम करे। वो चेक भी करना पड़ेगा ना, हम तो गेस कर सकते हैं लेकिन कंप्यूटर नहीं कर सकता। तो कुछ इस तरीके से ना हम लोग उसको बता सकते हैं जिससे कंप्यूटर भी इजीली अंडरस्टैंड कर पाए कंडीशंस की हेल्प से कि ये एरे है या नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें। अगर आप चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप एक बार जरूर चेक करें JavaScript, e commerce website, Flipkart जैसी वेबसाइट, यूट्यूब जैसी website, PHP tutorial, web designing, web development, बहुत कुछ आपको मिलेगा यहाँ पे, इंक्लूडिंग कैलकुलेटर एंड गूगल जैसी वेबसाइट कैसे बनाते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.